हेलो गाइस, नमस्कार। तो हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कि जो रिसेंट मार्केट में क्रैश आ रहे हैं तो ये क्रैश कितना आएगा और कहाँ तक का लेवल इसमें डिफाइन किया जा सकता है जहाँ तक आपके मार्केट में क्रैश आ सकता है, जिसमें निफ्टी, बैंक निफ्टी और सेंसेक्स में आएगा। तो निफ्टी में लगभग 6000 से साढ़े छः हज़ार पॉइंट की गिरावट दिख रही है, जो कि 18,800 का लेवल है। बैंक निफ्टी में लगभग 1000 पॉइंट की गिरावट दिख रही है, जो कि 40,000 का लेवल है। और सेंसेक्स में 20,000 पॉइंट की गिरावट दिख रही है, जो कि 60,000 का लेवल है। मार्केट आपको यहाँ तक क्रैश हो सकता है, इस चीज़ के लिए आप अभी से ही तैयार रहिए और इसके लिए आपकी प्लानिंग होनी चाहिए कि हमें कहाँ पे बाई करना है, कहाँ पे सेल करना है। तो welcome to my channel trading for investment, जहाँ पे हम लोग ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड ज्ञान प्रोवाइड करते हैं। यहाँ पे कोई टिप्स नहीं देते हम लोग, और टिप्स कभी भी मार्केट में लेना नहीं चाहिए। आपको नॉलेज हो तभी इन्वेस्ट कीजिए, अदरवाइज अपने किसी फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेकर के इन्वेस्ट कीजिए, नहीं तो आपकी गाढ़ी कमाई मार्केट में डूब सकती है। इस चीज़ का आप हमेशा ध्यान रखिए। तो इस चीज़ का ध्यान रखते हुए चलिए हम लोग अब शुरुआत करते
मैं अपने पोजीशन को अब यहाँ पे थोड़ा सा संभल के देखने की, सावधानी से देखने की ज़रूरत है। इन सारे पॉइंट पे आपसे हम चर्चा करेंगे और इस वीडियो में आप लोग बने रहिए। और इसके लिए चूँकि इसके कुछ दिन पहले मैंने आपको बाज़ार के तीन फेज के बारे में चर्चा किया था, जो कि बहुत ही सटीक विश्लेषण होता है और वह विश्लेषण ऑलमोस्ट जो है सो आपको अब यहाँ से सही साबित होता हुआ दिख रहा है, ठीक है। तो अब ये जो बाजार का मान लो कि ये क्रैश है <clears throat> तो कहाँ तक जाएगा, इन सारे पॉइंट पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो चलिए हम लोग इसकी शुरुआत करते हैं और इसकी शुरुआत जो है हम आपको यहाँ पे कुछ चीज़ों के बारे में क्लियर कट बताऊंगा। ये बाजार के क्रैश कहाँ तक आ सकता है अगर यह क्रैश कंटिन्यू होता है तो। और वहाँ पे एक चीज़ और है, एक इंडिकेटर है जो कि मंथली टाइम फ्रेम में हम लोग उसको यूज करते हैं, तो वह है आपको आरएसआई। तो आरएसआई को सहारा और साथ में एक और चीज़ है जिस पे हम आपका ध्यान केंद्रित करेंगे और यहाँ से आपका एकदम क्लियर कट हर चीज़ क्लियर हो जाएगा कि बाज़ार में चल क्या रहा है या हमें अब सावधानी से इस बाज़ार को देखने की ज़रूरत है। अभी तक तो जैसा था वैसा था, लेकिन अब ये सावधानी से देखने की ज़रूरत आने वाली है। और इस बाज़ार में जो गिरावट होने वाली है वो बहुत ही डेंजर गिरावट होने वाली है और गिरावट का लेवल जो होगा वो 18,000 से लेकर के 18,777 का लेवल होगा गिरावट का। अभी अभी बाजार जो जहां चल रहा है, बाजार अभी जहां चल रहा है, समझिए कि अभी ये जो है सो 24,500-600 के आसपास चल रहा है ना, तो यहाँ से अभी 7,000 पॉइंट की गिरावट है मार्केट में।
लगभग जो है सो अभी पाँच हज़ार छः हज़ार पॉइंट की अभी यहाँ से मार्केट क्रैश कर सकता है। और इसके लिए चूँकि चूँकि जब यहाँ पे आप देखिए आरएसआई की एक ये क्रॉसिंग है, आप ध्यान से देखिएगा ये मंथली चार्ट में आरएसआई की एक ये क्रॉसिंग है, दूसरी है आरएसआई की आपकी एक ये क्रॉसिंग है। जब भी मार्केट ओवरबॉट होने के बाद में मार्केट में सेलिंग आती है, आपको यहाँ पे ये चीज़ें दिख जाएगी, यहाँ पे दिख गई है और 2008 2000 आपको 15 में दिख गई है। तो ये चीज़ें होनी है, ये तय है और इसमें कोई नई बात नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है अपने को। तो हमारे हिसाब से मार्केट में एक बहुत बड़ा क्रैश आने वाला है, ये क्लियर है, इसके लिए आप लोग तैयार रहिए। लगभग 6000 पॉइंट का इसमें क्रैश आने वाला है निफ्टी में। बैंक निफ्टी में कितना आने वाला है पहले हम लोग देख लेते हैं कि सेंसेक्स में कितने आने वाले हैं, फिर हम लोग बैंक निफ्टी पे आएंगे। तो सेंसेक्स का जो क्रैश का पॉइंट है वह भी आपको लगभग साठ हज़ार अभी मार्केट जहां से चल रहा है, ये पकड़ के चलिए कि मार्केट अभी अस्सी हज़ार पे चल रहा है। सेंसेक्स में आपको लगभग लगभग बीस हज़ार पॉइंट की आपको यहाँ पे गिरावट आने वाली है आने वाले समय में। उसके अलावा जो आपका बैंक निफ्टी में जो आने वाली गिरावट है वो भी कुछ ऐसे ही आने वाली है। बैंक निफ्टी की गिरावट जो होने वाली है वो आपको चालीस हज़ार के समथिंग होने वाली है। तो इस चीज़ को आप लोग तैयार रहिए कि अब एक बाज़ार में बहुत बड़ा सुनामी आने वाला है, बहुत बड़ा सेल ऑफ आने वाला है। उसके अलावा अब हम लोग थोड़ा सा इंडेक्सेस में आ जाते हैं कि कौन-कौन से इंडेक्सेस में। तो हम सबसे पहले आ जाएंगे आपको IT index के बारे में, या हम यहाँ टाइप करेंगे आपका निफ्टी IT. तो निफ्टी IT के बारे में अगर हम देखते हैं, चलिए निफ्टी फाइनेंस पहले देख लेते हैं। तो निफ्टी फाइनेंस में सारे यहाँ से ड्राइंग को डिलीट किया जाए तो हमारे पास में यहाँ पे आपको जो गिरावट आने वाली है ये 18,800 के आसपास आने वाली है। यहाँ पे सारे इंडेक्सेस में आपको यहाँ पे दिख जाएगा 18,800 के आसपास यहाँ गिरावट आने वाली है। और बैंक निफ्टी में तो हमने शायद आपको बता दिया है, यहाँ पे बैंक निफ्टी का लेवल मैंने, हाँ बैंक निफ्टी का लेवल आपको यहाँ से लगभग दस बारह हज़ार पॉइंट का ऊपर से गिरावट है। बैंक निफ्टी में भी ये गिरावट आपको देखने को मिल सकती है। थोड़ा टाइम ज़रूर लग सकता है, लेकिन ये लेवल होगा यहाँ पे आने के बाद में। और उसके बाद में C N X I T, हाँ C N X I T में या I T index की गिरावट की अगर हम बात करेंगे आपसे, तो I T index में एक अच्छी खासी गिरावट यहाँ भी आ सकती है और यह गिरावट आपको बत्तीस हज़ार पे जा सकती है। अभी जो है सो ये इकतालीस बयालीस हज़ार पे चल रहा है, यहाँ से दस हज़ार नीचे ये क्रैश कर सकता है। और IT के बाद में जो है सो सी एन एक्स ऑटो की अगर हम बात करते हैं कि ऑटो में क्या चल रहा है, तो ऑटो में भी आपको ये गिरावट बहुत शानदार आपको यहाँ पे दिखेगी। और यहाँ पे ये जो चौबीस हज़ार पे चल रहा है, पंद्रह हज़ार पॉइंट की यहाँ पे गिरावट आपको दिखेगा, ठीक है। उसके अलावा ऑटो के बाद में फार्मा के बारे में बात किया जाए, सी एन एक्स फार्मा की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो फार्मा इंडेक्स में भी जो गिरावट आने वाली है वो गिरावट होगी चौदह हज़ार के समथिंग आ जाएगा। मतलब यहाँ से लगभग लगभग जो है सो आपको दस हज़ार पॉइंट की यहाँ पे भी गिरावट मुझे दिख रहा है, जो कि एक बहुत ही खतरनाक गिरावट होगा मार्केट में। इस चीज़ के लिए आप लोग रेडी रहिए, यहाँ पे गिरावट ये आने वाली है। ओके, तो जो मैंने आपको लेवल यहाँ पे जितना भी दिया है वो बहुत ही डेंजर लेवल है। अब हम लोग आ जाते हैं थोड़ा सा निफ्टी की अगर हम बात करते हैं और वीकली चार्ट पे अगर हम जाते हैं तो वीकली चार्ट पे इसमें कुछ बाउंस वगैरह आया है क्या? तो अभी देखिए वीकली चार्ट में पहली गिरावट का लेवल जो थमेगा वो इस लेवल पे आके थमेगा, मतलब बाईस हज़ार पे आकर के पहली गिरावट की लेवल थमेगी। तो निफ्टी में अभी चौबीस हज़ार पे चल रहा है, बाईस हज़ार पे आकर के पहली बार बाउंस आएगा, जो कि वीकली चार्ट में बाउंस होगा, याद रखिएगा। और उसके बाद फिर जाकर के आगे होगा। डेली चार्ट की अगर आप बात करें तो डेली चार्ट में भी नीचे का लेवल यही दिख रहा है। एक हमारे पास में लेवल ये है, यहाँ पे चौबीस हज़ार पे एक लेवल दिख रहा है। उसके बाद में यहाँ से अगर चौबीस हज़ार से बाउंस करेगा तो फिर ये रेजिस्टेंस की तरह हो जाएगा, क्योंकि ये लेवल जो है आपको आठ सौ रेजिस्टेंस की तरह हो जाएगा। तो ये जो है आपको यहाँ पे, और हमारा जो अब गिरने का जो चाल है वो कुछ ऐसा होगा जिसको आप ध्यान से समझें। तो एक बार ये आया, थोड़ा बाउंस किया, फिर ये यहाँ पे आएगा, फिर ये कि बाउंस लेगा। अब बाउंस लेने के बाद फिर ये ऐसे कुछ आएगा, फिर ये बाउंस लेगा, अब फिर जो है सो कुछ ऐसे आएगा, अब फिर ये यहाँ पे बाउंस ले करके और ये ऐसे आएगा, इसका ये चाल होगा। और अगर बड़े टाइम फ्रेम पे अगर आप इसी को वीकली चार्ट पे जाके देखिएगा तो ये साइकिल आपको स्पष्ट समझ में आ जाएगा, जो कि ऐसे गिरावट होने वाली है, जो कि काफ़ी डेंजर गिरावट होने वाली है। तो अब आप लोग इस चीज़ के लिए एकदम ही सावधान रहिए मार्केट में पैसा डालने से पहले, क्योंकि अब एक भयंकर सेलिंग के तरफ मार्केट जा रहा है। तो यहाँ पे हमें सावधानी से काम करने की ज़रूरत है। और 18,800 का लेवल को याद रखिएगा, ये Market Crash होने वाला है। तो 18,800 या 888 ऐसे मान के चलिए, जो कि यहाँ से लगभग 7,000 या 6,000 पॉइंट की क्रैश आपको दिखेगा। ओके, तो इस चीज़ के लिए जो है सो आपको <clears throat> तैयार रहना है। जो भी आपका प्रॉफिट हो रहा है उसको बुक करके थोड़ा देर के लिए साइड आउट होइए और इंतज़ार कीजिए। यहाँ बाई और सेल का कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बस ये सजेशन है जो हमें दिख रहा है, मैं आपको यहाँ पे सलाह दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे बाई और सेल का बिल्कुल कोई रिकमेंडेशन नहीं है। वीडियो पसंद आता है तो आप लोग सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। धन्यवाद।